सो, दोस्तों जैसे कि आप लोगों को पता है कि TikTok बैन हो चुका है। दोस्तों अगर बैन हो चुका है तो दोस्तों कैसे आपको चलाना है आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों बहुत ही आसानी तरीके से दोस्तों आप चला सकते हैं। कैसे आपको चलाना है स्टेप बाय स्टेप आपको जानकारी देने वाला हूं। जो कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं हमारा इंटरनेट भी चालू है, फिर भी दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने नहीं चल रहा है। तो मैं आपके सामने लाइव चला के दिखाऊंगा और दोस्तों किस प्रकार से दोस्तों यहाँ पर इसे चला सकते हैं और साथ ही गाइज यहाँ पर इसे डाउनलोड कैसे ना कैसे करना है पूरी कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक आपको ज़रूर देखना पड़ेगा और इस ऐप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नहीं, हमारे टेलीग्राम का चैनल का आपको लिंक मिलेगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, और टेलीग्राम के अंदर आपको वहां पर मिल जाएगा TikTok का लिंक, ठीक है। तो आप वहां से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप प्ले स्टोर पर जाएंगे तो दोस्तों ये अवेलेबल नहीं है, ठीक है। तो चलिए अब बताते हैं। इसके लिए दोस्तों यहाँ पर आपको एक सेटिंग्स फॉलो करनी पड़ेगी। ये सेटिंग्स सभी के मोबाइल फ़ोन में होता है। मोबाइल फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन कर लेना है, उस सर्च बार में जाना है और दोस्तों यहाँ पर सर्च बार में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है D N S. D N S setting सभी के में होती है, तो दोस्तों ये सर्च कर लेना है। सर्च कर लेने के बाद दोस्तों इस पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर प्राइवेट DNS इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको करना क्या रहेगा, ये देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपके सामने कुछ लिखा है तो दोस्तों यहाँ पर डिलीट कर देना है। जो यहाँ पर मैं लिखने वाला हूँ वही यहाँ पर आपको यहाँ पर लिखना है, ठीक है। मैंने पहले से यहाँ पर लिख कर रखा है। यहाँ पर लिखना है D N S dot A D guard, ठीक है, एड गार्ड डॉट कॉम, ये आपको यहाँ पर लिख देना है। सेव के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे यहाँ पर कर देते हैं तो उसके बाद दोस्तों हम बैक चलते हैं और बैक चल देने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको करना क्या है, हम अपने TikTok को ओपन करेंगे। तो दोस्तों जैसे ओपन करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने कुछ इस तरह से सेकंड्स चल रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है और ये सेकंड पूर्ण हो जाता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ओके के ऑप्शन पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर हमारा जो है TikTok वो चलने लगा है। तो दोस्तों इस तरीके से यहाँ पर आपको चला लेना है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर मैंने इसका क्लियर कैच किया है। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो है इस तरीके से यहाँ पर TikTok जो है वो चलने लगा है। तो गाइज़ इस तरीके से यहाँ पर आप चला सकते हैं। I hope ये जानकारी आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी और पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना है और चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।